Hi, hello dear students. Uh, there is a, a some good news for you. Uh, मैं इस सेशन के अंदर बुक पे काम कर रहा हूँ तो मैं बुक शुरू कर चुका हूँ। Uh, मुझे जो लगता है कि जनरली शीट या डीपीपी का एक जो बेसिक ड्रॉबैक होता है बाकी जो रिमेनिंग ऑथर्स की बुक्स है उसमें जो बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है वही होता है कि उसके अंदर जब तक पूरा टॉपिक ख़त्म ना हो तब तक आप डिस्कशन नहीं कर सकते क्योंकि उसके अंदर क्वेश्चन सब मिसमैच फॉर्म में इरेगुलर फॉर्म में दे रखे होते हैं। तो मैंने इस चीज़ का मुझे ऐसा लगता है ये बहुत समय से मेरे मन की इच्छा भी थी बट प्रॉब्लम ये थी कि हर बार स्टेप उठाते थे फिर पीछे हो जाते थे कि that's a very hard work and synchronization का बहुत ज़्यादा टाइम लगता है असर बहुत मतलब it's taking some time पर अब मुझे लगता है कि नहीं अब अब टाइम हो गया है कि आपको वो जो आपका एक्सपीरियंस है वो आपके अंदर यहाँ आना चाहिए और इससे कुछ बेनिफिशियल पार्ट बच्चों तक जाना चाहिए। तो उसका मैं फ़ायदा उठा रहा हूँ और आपको मैं चाहता हूँ कि आप इसका फ़ायदा उठाएँ। मैं लेसन वाइज दे रहा हूँ, हर टेन डेज़ में हम टारगेट कर रहे हैं कि मैं एक एक चैप्टर को कंप्लीट करता चला जाऊँ। तो मैंने अभी शुरुआत नॉमेनक्लेचर से करी है और ये सब फ्री में अवेलेबल है, ठीक है। आप लॉगिन कर सकते हैं, आप आराम से फ्री में इसे ले सकते हैं और ये आपकी सहूलियत के लिए और सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें सब टॉपिक के हिसाब से ही सारा लेसन डिज़ाइन किया गया है। तो फ़ायदा ये होगा कि जैसे आपने नॉमेनक्लेचर पढ़ा, अब नॉमेनक्लेचर में आपने डिग्री पढ़ा तो केवल डिग्री क्वेश्चन एक साथ मिलेंगे आपको। अगर आपने IUPAC में एल्केन पढ़ा तो एल्केन के क्वेश्चन मिलेंगे, फिर एल्केन के मिलेंगे, फिर ताकि हमको अपने टॉपिक पे ये प्रॉब्लम जो सॉर्ट आउट हो सके कि वास्तव में हमको कितना वास्तव में याद है और कितने की हमें अभी एफिशिएंसी है। मतलब आपको पूरा IUPAC नहीं रिवाइज करना पड़ेगा। जो जो टॉपिक आपको कमज़ोर लगते हैं, जो पार्ट वीक होते हैं, आप उनके ऊपर काम कर सकते हैं और आप मुझे फीडबैक भी दे पाएंगे ताकि मैं अपने आप को थोड़ा और अच्छा इंप्रूव कर सकूं। चूँकि प्राइमरी लेवल है, हो सकता है गलतियां थोड़ी बहुत, वैसे तो कोशिश कर रहा हूँ कि गलतियां ना मिले, फिर भी हो सकता है गलतियां हो सकती है, मैं मना नहीं करूँगा, तो हम उसको भी इम्प्रूव कर सकें। तो अभी मैं आपको ना लेसन वाइज आपको दे रहा हूँ, ठीक है। प्लान कर रहा हूँ कि तीन चार महीनों में फुल सिलेबस कंप्लीट हो जाए। तो मैं इलेवन के अंदर शुरुआत कर रहा हूँ नोमेनक्लेचर से, then isomer, ठीक है, उसके बाद में जीओसी, उसके बाद में हाइड्रोकार्बन, और उसके बाद ट्वेल्थ की कहानी शुरू करेंगे। और ट्वेल्थ में फिर हम एल्काइल हैलाइड वाला पार्ट लेंगे, फिर एरोमेटिक का पार्ट लेंगे, उस सीक्वेंस को फॉलो करते हुए, फिर एमीन, फिर एसिड डेरिवेटिव, ठीक है, वो सीक्वेंस करते हुए कार्बोनिल कंपाउंड, then biomolecules में फिर तीन पार्ट डिवाइड कर सकता हूँ मैं। आ, आप उसके लिए कार्बोहाइड्रेट लेंगे, प्रोटीन डीएनए आरएनए लेंगे और केमिस्ट्री लाइफ लेंगे, साथ में पॉलीमर भी अलग से लेंगे। तो ये सिंक्रोनाइज किया है मैंने और सीक्वेंस में सब टॉपिक वाइज दिया जा रहा है। तो देखिए जरा IUPAC के ऊपर और मुझे बताइए कमेंट करके कि इससे आपको फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। Okay, bye bye.